तो हेलो बाइज, दिस लवेश, बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे चैनल में, तो आज हम सीखने वाले हैं कि stable और unstable sort में क्या फरक होता है, तो जैसे कि आप देख सकते हैं, यह मेरा एक array है, let's suppose ARR है, और जो यह array है, यह unsorted array है, और जो मैंने दोनों नीचे array लिखे हैं, वो इनके sorted form है, sorted form है, ठीक है, तो यह unsorted area हमारे पास ARR, minus 22, 5, 3, 9, 2, 11, 9, तो मैंने, आप सोच रहोंगे कि मैंने यह red marker से क्यों लिखा है, क्योंकि यह दो बार 9 repeat कर रहा है, तो यह second 9 है, जो मैंने red marker से लिखा है, उसको indicate करने के लिए मैंने इसे red marker से लिखा है, और यह first 9 जो मैंने black marker से लिखा है, तो मैंने इसे sort करा है, minus 22, ascending order में, minus 22, 2, 3, 5, 9, 9, 11, minus 22, 2, 3, 5, 9, 9, 11, logically यह दोनो array same है, अगर हम बात करें, तो यह दोनो array same है, पर guys इसमें थोड़ा सा अंतर होता है, जो unsorted array है, उसमें जब यह वाला 9 है, जो यह वाला 9 है, मतलब black marker वाला 9, first वाला 9 है, मतलब जो first वाला 9 है, वो कौन सा है, black वाला, और जो second वाला 9 है, वो कौन सा है, red वाला, और इसमें क्या है, जो first वाला है, जो first वाला है, वो और जो second वाला, इसमें भी first and second, तो जो इसमें first वाला है वो तो है हमारे पास red वाला 9 और जो second वाला है वो है हमारे पास black वाला इसमें जो first है वो black वाला है और जो second है वो है red वाला तो ये वाला unstable sort है ये वाला stable sort है मतलब कि जो unsorted array में अगर duplicate element आ रहे हैं जो उनका order है वही रहता है sort करने के बाद ही, मतलब जो पहले 9 आएगा, जो बाद में 9 आएगा, मतलब जो unsorted part में, मैं दुबारा बोल लाओ, unsorted part में अगर duplicate number आते हैं, जैसे 9 आ रहा है, तो जो उनका order है, अगर वही sort करने के बाद उनका order रहता है, तो ऐसी algorithm, या फिर ऐसी sorting sorting algorithm को हम कहते है, stable, अगर उनका order है, वो अलग हो जाता है, या फिर reverse हो जाता है, जिस order में वो unsorted area में थे, उस order में नहीं है, तो उसे कहते हैं, unstable sort, तो इसमें वो ज्यादा बताने को था नहीं, unstable और stable, I hope आपको समझ में आ गया होगा, अगर आज की वीडियो आपको पसंद झाल झाल